तो दोस्तों, NESTLE ने अपने क्वार्टर थ्री के RESULT को अनाउंस कर दिया है। तो आइए हम एक बार देखते हैं उनके RESULT कैसे रहे और उनके RESULT को हम जो है उनके पीयर्स से भी कंपेयर करेंगे, देखेंगे उनके पीयर्स ने कैसी परफॉर्मेंस दिखाई थी। फिलहाल हम बात करें डिविडेंड की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी ने सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड भी अनाउंस किया हुआ है, जिसके अगर हम या रिकॉर्ड डेट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो रिकॉर्ड डेट है वो 8 अप्रैल दिया हुआ है। ये यहाँ पे इसका रिकॉर्ड डेट 8 अप्रैल मेंशन कर दिया गया है, यानी कि ये स्टॉक अगर आपके Demat account में क्रेडिट हो जाता है 8 अप्रैल तक तो फिर वहाँ पे आप जो है तो डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। चलिए आ जाते हैं हम इनके क्वार्टर थ्री के RESULT को रिव्यू कर लेते हैं। यहाँ पे ये इनका दिसंबर क्वार्टर का इस फाइनेंशियल ईयर का जो है तो ये RESULT यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये जो है ये सितंबर 2021 यानी कि प्रीवियस क्वार्टर है और ये यहाँ पे दिसंबर 2020 है, यानी कि लास्ट ईयर के ये इनके नंबर हैं। कंपनी के अगर यहाँ पे इनकम की बात किया जाए तो आप देख सकते हैं डोमेस्टिक सेल और एक्सपोर्ट सेल दोनों को यहाँ पे अगर मिला दिया जाए तो सेल ऑफ द प्रोडक्ट्स हम देखेंगे ईयर ऑन ईयर यहाँ पे ये वैल्यू चौंतीस हजार एक सौ पचहत्तर से बढ़ करके सैंतीस हजार सिक्सटी टू मिलियन रुपीस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी वैल्यूज जो है मिलियंस में दी हुई हैं, तो यानी कि ये मिलियन रुपीस है। करोड़ में अगर मैं इसको ट्रांसलेट करूं तो तीन हजार सात सौ छह दशमलव दो करोड़ रुपए होते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर यहाँ पे जो है तो इनके सेल्स में लगभग 8.4 परसेंटेज की ग्रोथ देखी गई है, लेकिन अगर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करेंगे जो कि 38,649 था तो उसके कंपेयर में लगभग 4.2 परसेंटेज का हमें एक जो है तो डाउनफॉल देखने को मिला है। यहाँ पे अगर इनके अदर इनकम को जोड़ें जो कि डिविडेंड वगैरह से इनके अदर इनकम रहते हैं तो वो उतने कुछ खास है नहीं। मेन जो है तो कंपनी का यहाँ पे रेवेन्यू फ्रॉम द ऑपरेशन ही मैटर करता है जो कि इनके प्रोडक्ट सेल से आता है। अब यहाँ पे इनके हम एक्सपेंसेस को देख लें तो आप देखेंगे कि इनके एक्सपेंसेस जो हैं ईयर ऑन ईयर जो है वो बढ़ चुके हैं, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे वो कम हुए हैं। चूंकि कंपनी का रेवेन्यू ही क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा कम हुआ है तो एक्सपेंस भी आप समझ सकते हैं कि उसके करस्पॉन्डिंग थोड़े से वहां पे कम आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर यहाँ पे हम इनके एबिटा की बात करें तो एबिटा में आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो एबिटा था वो इस क्वार्टर में लगभग 7,436 मिलियन रुपीस का देखने को मिला है, जबकि पिछले क्वार्टर में 8,342 मिलियन रुपीस था और पिछले साल की बात करें तो 6,701 मिलियन रुपीस था, यानी कि ईयर ऑन ईयर एबिटा में लगभग 11 परसेंटेज की ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर एबिटा में लगभग 12 परसेंटेज का हमें यहाँ पे डाउनफॉल देखने को मिला है। ये यहाँ पे इनके नेगेटिव में क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो है तो वो ग्रोथ देखने को मिली है एबिटा में। अब अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हैं पिछले साल का इनका जो प्रॉफिट था वो 4,833 मिलियन रुपीस था, लेकिन इस क्वार्टर में जो है तो तीन हज़ार आठ सौ छाछठ मिलियन रुपीस हमें देखने को मिला है। तो ये जो है तो चूंकि यहाँ पे कंपनी के अगर हम यहाँ पे देखेंगे कि इनके जो रेवेन्यू है वो ईयर ऑन ईयर बढ़े हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके अलावा अगर हम इनके एबिटा की बात करें तो आप देख सकते हैं उसमें भी ग्रोथ हुई है, लेकिन अगर प्रॉफिट यहाँ पे डिक्लाइन हुआ है तो उसका मेन रीज़न है ये एक्सेप्शनल आइटम। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपनी ने कुछ जो है तो एक लॉस पोस्ट किया है जो कि उनके एक्सेप्शनल आइटम में है, तो वो इस क्वार्टर में है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर क्वार्टर में होंगे। तो यहाँ से जो कहानी है इनके प्रॉफिट की और ईपीएस की, तो वो थोड़ी सी चेंज हो जाती है, क्योंकि जब ये एक्सेप्शनल आइटम आ जाते हैं तो वो कहानी काफ़ी ज़्यादा चेंज कर देते हैं, या तो प्रॉफिट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं या तो घटा देते हैं, और उनका जो इम्पैक्ट है वो आपको उसी क्वार्टर में ही देखने को मिलता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और कोई एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पे किसी क्वार्टर में ऐसे जनरली देखने को नहीं मिलता है। तो उस हिसाब से अगर बात किया जाए तो आप देख सकते हैं प्रॉफिट में एक डिक्लाइन आपको ईयर ऑन ईयर देखने को मिलेगा, और यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखें तो काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हमें देखने को मिलता है। वाई ओ वाई बेसिस में लगभग 20 परसेंटेज का आपको डाउनफॉल देखने को मिलेगा, जबकि एबिटा इनके 11 परसेंटेज से इंप्रूव हुए थे। वहीं अगर हम ईपीएस की बात करें तो जो पचास रुपए का ईपीएस था वो घट के चालीस रुपए हो गया है, और जो चौंसठ रुपए का ईपीएस पिछले क्वार्टर में था वो घट के यहाँ पे चालीस रुपए हो चुका है। तो यहाँ पे जो है तो इनके अब अगर हम कंपेयर करें कि परफॉर्मेंस कैसा था, इनके पीयर्स ने कैसा परफॉर्मेंस दिया, तो चूंकि यहाँ पे प्रॉफिट जो है वो थोड़ा सा ट्विस्ट हो चुका है just because of the exceptional item, तो यहाँ पे हम इनके सेल्स यानी कि रेवेन्यू का कंपेरिजन और यहाँ पे इनके एबिटा का ही कंपेरिजन इनके पीयर्स से करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं HUL की। HUL का आप देखेंगे 11 परसेंटेज की ग्रोथ वाई ओ वाई बेसिस में थी, और वहीं एबिटा में बात करें तो 14 परसेंटेज की ग्रोथ वाई ओ वाई बेसिस में देखने को मिली है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इस कंपनी ने रेवेन्यू में 3 परसेंटेज का ग्रोथ और एबिटा में लगभग 3.8 परसेंटेज का जो ग्रोथ है वो दिखाया है। वहीं HUL के अगेंस्ट में आप देखेंगे रेवेन्यू जो 10 परसेंट से बढ़े थे, यहाँ पे आप देख सकते हैं 8.4 परसेंटेज से NESTLE के रेवेन्यू बढ़े हैं। वहीं अगर हम एबिटा की बात करें 14 परसेंट से जो बढ़े थे NESTLE में, वो हमें 11 परसेंटेज से बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर तीन परसेंटेज का जो ग्रोथ था वो आप देख सकते हैं यहाँ डिक्लाइन हुआ है लगभग चार परसेंटेज से। और एबिटा की बात करें जो 3.8 परसेंटेज से ग्रो हुए हैं तो वो यहाँ पे डिक्लाइन हुए हैं, डिक्लाइन हुए हैं लगभग 12 परसेंटेज से। वहीं अगर हम ITC से कंपेयर करें तो आप देख सकते हैं ITC का revenue Y O Y basis पर 28 परसेंटेज ग्रो किया है। वहीं पर एबिटा की बात करें तो वो जो है तो 12 परसेंटेज तेरह परसेंटेज से ग्रो किए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं 8.4 परसेंटेज और एबिटा जो है तो वो 11 परसेंटेज। लेकिन अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ITC ने यहाँ पे जो है तो ट्वेंटी थ्री परसेंटेज की ग्रोथ रेवेन्यू में दिखाई है। यहाँ इनका रेवेन्यू नेगेटिव है और एबिटा में भी ग्रोथ जो है नाइन परसेंटेज से दिखाई है। यहाँ इनका एबिटा निगेटिव है। अब अगर हम यहाँ पे इनका कंपेरिजन यहाँ TATA Consumer से हम करें तो आप देख सकते हैं TATA Consumer का रेवेन्यू। अच्छा, मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, ITC में ये जो मैसिव ग्रोथ देखने को मिली है ये यहाँ पे इनके सिगरेट बिजनेस से आई है। चूंकि इनका जो सी सिगरेट बिजनेस का जो वॉल्यूम था वो यहाँ पे इस क्वार्टर में प्री कोविड लेवल पर जो है तो वो हमें रीच करता हुआ देखने को मिला है। तो कंपैरेटिव जो एनालिसिस हो रही है वो यहाँ पे इनके इनके जो रेवेन्यू और प्रॉफिट है उसमें सिगरेट बिजनेस का जो है वो काफ़ी ज़्यादा योगदान है। बात करें TATA Consumer की तो रेवेन्यू आप देख सकते हैं वाई ओ वाई बेसिस पर साढ़े चार परसेंटेज यहाँ पे साढ़े आठ परसेंटेज का है। वहीं पर एबिटा की बात करें तो ये लगभग छब्बीस परसेंटेज से ग्रो कर चुके हैं वाई ओ वाई बेसिस पर और यहाँ जो है ग्यारह परसेंटेज से ग्रोथ देखने को मिली है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे पाँच परसेंटेज की ग्रोथ है, यहाँ निगेटिव हो चुका है। और एबिटा की बात करें आठ परसेंटेज की ग्रोथ है और ये यहाँ पे निगेटिव हो चुके हैं निगेटिव में। तो ऑल एंड ऑल कहूँ तो NESTLE के RESULT जो हैं यहाँ पे हमें पुअर देखने को मिले हैं, RESULT बहुत अच्छे नहीं हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी NESTLE के क्वार्टर थ्री के RESULT को लेकर के। अगर आपको ये वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक दें और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट करें कुछ इस तरीके के क्वालिटी कंटेंट को मैं आपके सामने लाता रहूं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.